तो दोस्तों आज बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन एवं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में। तो वीडियो में दोस्तों लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे उत्तर प्रदेश सभी समस्त भर्तियों की जानकारी सही सटीक एवं ऑथेंटिक न्यूज़ दी जाती है जो ऑफिशियल होती है, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। जो भी भाई हमारे चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी एवं यूपी पी सी एस के जो भी संबंधित सभी जानकारी आपको दी जाएगी, ठीक है। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ, न्यूज़ देखते हैं क्या है दोस्तों। तो सबसे पहले न्यूज़ दोस्तों, परीक्षाओं की अगली तिथि बाद में घोषित की जाएगी। बाद में कब होगी संभावित तिथि, ये भी आयोग ने स्पष्ट किया है, ठीक है, कैलेंडर के माध्यम से, ठीक है दोस्तों। तो परीक्षा नियंत्रण की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के मद्देनजर दोनों परीक्षाएं स्थगित कर दी गई है, ठीक है। देखिए आपका जो यूपी पीसीएस का मेंस था, आर ओ आर ओ का था और जो कंप्यूटर ऑपरेटर असिस्टेंट का था, सभी वैकेंसियाँ मतलब आपकी जो पोस्टपोन की जा चुकी है, ठीक है। अब उसका आगामी डेट कब आएगा उसके बारे में भी उन्होंने इनडायरेक्टली बोला है, कैसे आएगा वो भी बता दिया, ठीक है। तो उसको आगे उसके आगे चलते देखते हैं क्या न्यूज़ है। देखिए न्यूज़ क्या है, न्यूज़ उन्होंने स्पष्ट दिया है, प्रभावित होगा आयोग का वार्षिक कैलेंडर। देखिए इससे पूर्व 22 मार्च को प्रस्तावित खंड शिक्षा अधिकारी जो vacancy थी उसको कैंसिल किया गया था, उसको पोस्टपोन किया गया था, ठीक है। अब देखिए चेयरमैन ने क्या किया है, चेयरमैन ने स्पष्ट बोला है कि अप्रैल लास्ट या मई के फर्स्ट वीक में वो नया कैलेंडर आए, क्योंकि एक चार से पाँच एग्जाम जो कैलेंडर उन्होंने जारी किया था पूरा शेड्यूल गड़बड़ हो चुका है। तो उन्होंने कहा है कि मई के बाद जितने कैलेंडर जारी किए जाएंगे, एक जून में आपका एग्जाम, देखिए मई में आपका खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम होने की पूरी संभावना है जहाँ तक जारी की जाएगी। अप्रैल लास्ट या मई के फर्स्ट वीक में आपका कैलेंडर जारी करेगा आयोग। आयोग में स्पष्ट किया है कैलेंडर में सभी एग्जाम, vacancy या भर्ती सभी डिटेल आपको दिए जाएंगे, लेकिन जो भी भर्ती या प्रक्रिया प्रचलित होगी नई वो जून के बाद होगी। मेंस, पीसीएस मेंस और आपका बीईओ शिक्षा खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम मई में और एक जून में कराए जाने की पूरी उम्मीद है। तो नया कैलेंडर सॉरी नया कैलेंडर आपका आयोग पक्का जारी करेगा, वो बस एक से दो महीने सॉरी एक से दो सप्ताह बाद दोस्तों आयोग पूरी स्थिति स्पष्ट कर, कर देगा कि कैलेंडर कब जारी कर रहा है। लेकिन कैलेंडर मैक्सिमम चांस है आने के, क्योंकि परीक्षा कैलेंडर पाँच से छः उसके एग्जाम वो जितने होने थे सभी शेड्यूल गड़बड़ हो चुके हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं सीधे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ। दोस्तों अधीनस्थ सेवा चयन ने एकदम स्पष्ट कर दिया है, उन्होंने परीक्षा नियंत्रण में स्पष्ट किया है कि देखिए नया कैलेंडर जारी नहीं होगा, जो कैलेंडर जो पिछला कैलेंडर है अभी उस पर तत्काल उसी पे काम चल रहा है, जो पिछला कैलेंडर है उसी के हिसाब से रिजल्ट निकाला जाएगा, ठीक है। तो जो कैलेंडर में आपका जिसकी एग्जाम डेट दिया गया था, मतलब कि जो एग्जाम तिथि दी गई थी कि इसका एग्जाम रिजल्ट हम निकालने वाले हैं, वो बच्चे तैयार रहें क्योंकि उनका पहले आएगा। चाहे जो भी कैलेंडर में आप देख लीजिए जिसका दिया था वही आएगा, जिसकी स्थिति स्पष्ट नहीं की थी आयोग ने कि इसका रिजल्ट जारी किया जाएगा, उसका भी रिजल्ट रोका जाएगा। अप्रैल में भर्ती बोर्ड तैयारी कर रहा है एक रिजल्ट देने की, कौन सा रिजल्ट होगा अभी स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। लेकिन जहाँ तक आयोग ने एक एक बात तो स्पष्ट कर दिया है कि हम पुराने कैलेंडर के हिसाब से कुछ रिजल्ट देने वाले, नए कैलेंडर अगले माह आने की पूरी उम्मीद है। लेकिन पुराने कैलेंडर पे आप इस महीने चलिए, क्योंकि पंद्रह तारीख के बाद कैलेंडर के बाद आपका रिजल्ट पे काम चालू करेगा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। नई भर्तियों का कार्यक्रम अभी नहीं है, नई भर्तियों का कार्यक्रम मई लास्ट या जून में स्टार्ट होने की पूरी उम्मीद है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को शासन द्वारा भेजा हुआ पत्र जो भेजा गया था स्वीकृति के लिए कि वो एग्जाम कराए नहीं, उसकी स्वीकृति अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को मिल चुकी है। ठीक है दोस्तों, अभी तक के लिए दोस्तों अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से यही जानकारी निकल के आ रही है। जैसे दोस्तों कोई सूचना अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से आएगी तुरंत हम वीडियो लेके हाजिर हो जाएंगे। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, एक नए वीडियो के साथ मुलाकात होगी जल्द ही।